हाव तो रिमूफ बेंग एकाउंट फ्रॉम पेटियम नमस्कार दोस्तो सुवागर आप सभी का तिकिराज यूटुब चैनल पर तो दोस्तो अगर आपने भी बेंग एकाउंट लिंक किया है अपने पेटियम के अंदर पे तो यह वीडियो आप पूरा जरू डेखेगा मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप पेटियम का बेंग एकाउंट जो की लिंक किया है आपने उसको रिमूफ कैसे कर सकते हैं ठीक है यहाँ पर दोस्तो आप देख सकते मेरे स्क्रीन पर भी मैंने अपने एक्सिस बेंग यहाँ पर एड किया हुआ है ठीक है तो यहाँ पर श्क्रिन पर भी आप देख सकते लिंक एकंट पर एक्सीस सो कर रहे तो मैंने एक्सीस बेंग में यहाँ पर 8 क्या हुआ है तो इसको के से रिमूफ किया जा सकते हैं आज के इस वीडियोँ पर आप यही बात करने वाले क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं आपको रिमूव करने का तरीका बताने वारा हूँ ठीक है तो वीडियो को शुरू से लेकर अंतक देखे और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो make sure चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकून को क्लिक करें अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्राब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके message कर सकते है तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते और देखते है यहाँ पर की कैसे हमें account remove करना है सबसे पहले आपको pytm āपन कर लेना है ठीक है और यहाँ पर आपको मिलेगा profile option उपर में तो उसमें क्लिक करना है उसमें क्लिक करने के वाद दोस्तों आपको नीचे आ जाना है नीचे आपको मिलेगा profile setting ठीके लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं मैं जैसे profile setting पर एंटर करूंगा तो आपको कुछ दिखाई नहीं देगा security reason के वज़े से मैंने screen recording on कर दिया लेकिन फिर भी SI है तो profile setting पर जाएंगे उसके बाद यहाँ पर होगा security and privacy उसमें click करना है security and privacy में जाने के बाद दोस्तो आपको जो है उपर में change upi pin का option मिलेगा तो उसमें click करने के बाद दोस्तो यहाँ पर आपको remove account का option मिल जाएगा ठीक है remove default bank का option है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है remove default bank और आप भी देख पा रहे होंगे ठीक है यहाँ पर तो अभी इसमें click कर दिजेगा इसमें click करने के बाद दोस्तो आपको क्या करना है अगर आपको दूसरा जो account है उसको link करना है तो फिर आप यहाँ पर link account कर सकते है link another bank लेकिन जो bank है उसको remove करना चाहते है तो yes remove bank कर दिजेगा ठीक है तो yes remove bank करती है आपका जो यहाँ पर account है bank का तो वो remove हो जाएगा ठीके तो इस तरीके से अगर आपके पास दो एकाउंट है बेंक तो आपको select करने का भी option डिया हुआ है तो उसमें click करते हुए आप क्या कर सकते इसको delete कर सकते हैं ठीके एकाउंट को remove कर सकते हैं तो बहुत ही आसान है दोस्तों यहाँ पर जो process है अगर आपको बेंक एकाउंट remove करना है जो की link है पेटियम पर तो उसको आप इस प्रकार से जो है remove कर सकते हैं ठीके उमीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो बसन होगा thanks for watching